Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है what is knowledge based society. तो इस क्वेश्चन का मतलब है knowledge based society क्या है। तो चलिए समझते हैं इसको आंसर से। तो जैसे कि स्टूडेंट्स टर्म से क्लियर है, नॉलेज बेस्ड यानी कि नॉलेज के आधार पे, नॉलेज के बेस पे जो सोसाइटी है, जो समाज है, तो वही यहाँ बोला गया है कि ऐसी सोसाइटी, ऐसा समाज जिसमें जो भी एक्शंस किए जा रहे हैं, जो भी काम किए जा रहे हैं, जो भी स्टेप्स लिए जा रहे हैं, वो स्ट्रक्चर्ड है, यानी कि पहले से डिसाइडेड है, वेल प्लान्ड है, वन बाय वन क्या क्या स्टेप लिए जाएंगे ये पहले से डिसाइडेड है। और ये जो डिसाइड किया गया है, जो स्ट्रक्चर किया गया है, वो बेस्ड है जो कि नॉलेज हमारे पास अवेलेबल है, यानी कि नॉलेज लेकर के उस नॉलेज के बेस पे जो भी आप एक्शंस प्लान कर रहे हैं, जो भी स्ट्रक्चर बना रहे हैं, तो ऐसी सोसाइटी को हम बोलते हैं knowledge based society. क्लियर है? यानी कि सोसाइटी, समाज जो भी काम कर रहा है वो उनके पास जितना नॉलेज है उसके हिसाब से काम कर रहे हैं, तो यही तो होगा knowledge based society. तो ये जो कॉन्सेप्ट है knowledge based society का, ये एक्चुअली धीरे धीरे और ज्यादा इवॉल्व हो रहा है, डेवलप हो रहा है, समय के साथ और ज्यादा इंप्रूव होते जा रहा है। और ये इंप्रूव हो रहा है जैसे जैसे टेलीकम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जो है वो एक्सपांड करते गई, बढ़ते गई, तरक्की करते गई, उस तरीके से ये knowledge based society भी इवॉल्व होते गई, डेवलप होते गई और ज्यादा तरक्की करते गई, सुधार होते गया। अब ये कैसा हुआ स्टूडेंट्स, टेलीकम्युनिकेशन यानी कि हम बात कर रहे हैं जो टेलीफोन सिस्टम है या इसके जरिए जो इंटरनेट टेक्नोलॉजी हो गई, तो क्या होता है स्टूडेंट्स, देखिए मान लेते हैं दुनिया के किसी दूसरे कोने में या दुनिया के किसी दूसरे देश में कोई चीज होती है, तो टेलीफोन के जरिए कुछ ही सेकंड्स के अंदर हमको वो जानकारी, वो नॉलेज मिल जाता है। किसी दूसरे देश में ये चीज डेवलप हो रही है जिससे कि वहां पे लोगों को आसानी हो रही है या जो भी फायदा हो रहा है, तो वही चीज जो है फिर सोसाइटी यहाँ पे दूसरे देशों में प्लान करते हैं कि हम भी ऐसी चीज करेंगे। तो यहाँ पे आपको क्या समझ में आया कि जैसे जैसे टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्री या टेक्नोलॉजी डेवलप हुई तो इसके जरिए हमको दुनिया के दूसरे देशों में क्या हो रहा है वो जानकारी मिल गई, और अगर वो चीज हमको अच्छी लगती है तो वो नॉलेज लेकर के वही चीज हमने फिर हमारे देशों में भी या दूसरे देशों में भी उस चीज को अपडेट किए। तो सोसाइटी क्या करता है, नॉलेज लेती है और उस चीज के हिसाब से अपने एक्शंस या काम जो है, जो प्लान है वो डिसाइड करते हैं और उस हिसाब से वो काम करते चले जाते हैं। तो नॉलेज लेकर के जो सोसाइटी काम करती है, ऐसी सोसाइटी को हम बोलते हैं knowledge based society. और ये knowledge based society बढ़ी या डेवलप हुई या इंप्रूव हुई टेलीकम्युनिकेशंस टेक्नोलॉजी की वजह से, क्योंकि हमको इसके जरिए दुनिया के दूसरे हिस्सों में, दूसरे देशों में क्या हो रहा है वो हमको जल्दी से पता चल जाता है कुछ ही सेकंड्स के अंदर। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? आई होप स्टूडेंट्स आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।